Hello everyone, welcome to the video. तो कैसा लगा यह मेरा लुक? होप आपको ये मेरा लुक काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो अगर आप ये भी इसे कैरी करना चाहते हैं पिंक लहरिया साड़ी में, तो चलिए हम वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें अपने फेस पे अप्लाई करना है सीरम। जो भी आप आ, सीरम रेगुलर बेसिस पे अप्लाई करते हैं उसे आपको एज अ बेस, यानी यहाँ पे मैंने कोई प्राइमर मॉइस्चराइज़र नहीं लिया है। यहाँ पे हम सबसे पहले यूज़ करेंगे जो भी आप रेगुलर सीरम यूज़ करते हैं वो सीरम आप लें और पूरे फेस को पहले आप हाइड्रेट कर लें ताकि आपका एक ग्लोई सा बेस तैयार हो जाए। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले मैंने एक सीरम लिया और अप्लाई कर लिया। अब बारी आती है हमारी फाउंडेशन अप्लाई करनी, क्योंकि यहाँ पे हम फेस्टिव के लिए तैयार हो रहे हैं, फेस्टिवल लुक चाहिए तो makeup थोड़ा सा ज़्यादा हमें करना होता है। हैवी सा makeup हमारे चेहरे पे अच्छे लगते हैं, इंडियन आउटफिट्स पे काफ़ी अच्छा लगता है। तो यहाँ पे मैंने जो भी आप रेगुलर बेसिस पर फाउंडेशन यूज़ करते हैं उसे लेना है, डॉट डॉट पूरे चेहरे पे मैंने यहाँ पे अप्लाई कर लिया। अब हमें लेना है एक मे, makeup फिक्सर, यानी अगर आपके पास नहीं भी है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, डायरेक्ट आप फाउंडेशन भी अप्लाई कर सकते हैं। और उसे मैंने अच्छे से स्पॉन्ज की हेल्प से, ब्लेंडर की हेल्प से मैंने यहाँ पे काफ़ी अच्छे से ब्लेंड कर लिया। अब बारी आती है हमारे आई makeup की। तो हमने यहाँ पे कंसीलर लिया है और कंसीलर हम अपने पूरे थोड़े थोड़े आईज़ पे और जहाँ भी आपको स्पॉट्स है वहाँ पे आप अप्लाई करें और अच्छे से ब्लेंड मैंने यहाँ पे कर लिया है। ठीक इस तरह से आपको भी ब्लेंड कर लेना है। तो स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे आ, पूरा आपको मैं बता रही हूँ, तो वीडियो को बिना स्किप किए आप ध्यान से देखें ताकि ये पिंक साड़ी जो लहरिया लुक हमारा तैयार हो गया है, काफ़ी अट्रैक्टिव सा लुक, ये आपको भी मिल सके। अब हमें यहाँ पे लेना है कॉम्पैक्ट, और कॉम्पैक्ट से अपना बेस और अच्छे से हम फिनिश कर लेंगे, अच्छा सा हम तैयार कर लेंगे। हमारा यहाँ पे पूरे तरह से मैंने अपने फाउंडेशन को एक अच्छा सा ब्लेंड करके मैंने यहाँ पे फाइनल लुक क्रिएट कर लिया। अब बारी आती है हमारे आईब्रो को डार्क करने की, क्योंकि हमने यहाँ पर फेस्टिव के लिए तैयार हो रही हूँ, तो हमारे जहाँ भी आईब्रो अपने गैप है वहाँ पे आप अच्छे से फिल कर लें। और यहाँ पे आईब्रो पेंसिल की हेल्प से मैंने यहाँ पे अपना आईब्रो भी सेट कर लिया है। अब बारी आती है हमारे आँखों को सुंदर बनाने की। तो लाइनर यहाँ पे मैं ले रही हूँ और लाइनर आप अप्लाई कीजिए, आप थिक लगाते हैं या थिन लगाते हैं, आप रेगुलर बेसिस के हिसाब से आप लगा सकते हैं। फिर यहाँ पे मैंने काजल लिया है, ब्रश की हेल्प से मैंने थोड़ा सा आउटसाइड में थोड़ा थोड़ा मैं यहाँ पे काजल अप्लाई कर रही हूँ। आप चाह चाह सकते हैं तो आप डीप काजल अगर लगाती हैं तो काफ़ी वो भी आप लगा सकती हैं। अब बारी आती है मस्कारे की। तो मस्कारा तो ज़रूर लगाएं, इससे हमारी पलकें काफ़ी घनी लगती है और सुंदर लगती है। उसके बाद बारी आती है हमारे आँखों को सुंदर बनाने की, आई शैडो लगाने की। यहाँ पे मैंने कॉपर कलर, ये सिंपल सा कोई भी ब्राउन कलर ले और हमने यहाँ पे क्रीज तैयार कर लिया। इस तरह से आप अप्लाई करें, इससे आपकी आंखें काफ़ी अच्छा इन्हांस होके दिखेगी। तो ठीक इसी तरह से आपको अप्लाई करना है।
मैंने यहाँ पे अप्लाई कर लिया है। अब यहाँ पे मैं अपने साड़ी से मिलते जुलते पिंक कलर यहाँ पे लूँगी और थोड़ा सा मुझे मिडिल आइज़ में, यानी कि वहाँ पे मुझे अप्लाई मैंने किया हुआ है थोड़ा सा। आप अपने आउटफिट्स के मैच के हिसाब से आप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा ले रही हूँ और अपने आँखों को अच्छे से मैं धीरे धीरे करना है, कोई जल्दबाजी makeup में नहीं करना है। अगर आप जल्दबाजी करते तो आपका काम और ज़्यादा बिगड़ जाएगा, आपका makeup पूरी तरह से ख़राब हो सकता है। तो आप भी बिल्कुल धीरे धीरे इत्मीनान से आराम से अपना makeup करें। अब बारी आती है लिपस्टिक लगाने की। तो मैं यहाँ पे पिंक कलर ले रही हूँ क्योंकि मैंने पिंक साड़ी यहाँ पे पहनी हुई है, तो पिंक कलर का मैंने यहाँ पे लिपस्टिक लगा लिया है। आ, अच्छे से आप इसे डार्क साइड में लगाएं क्योंकि आपने तीज त्यौहार के लिए मैं यहाँ पे तैयार हो रही हूँ, बिल्कुल फेस्टिव लुक हमें चाहिए, तो डार्कर लिप लिपस्टिक लगाना तो बनता है। इंडियन आउटफिट्स पे काफ़ी अच्छा लगता है। बिंदी, कजरारे नैन, बिन और लिपस्टिक डार्क। अब यहाँ पे उसी लिपस्टिक से हम ब्लश बनाएंगे। अब आपको कोई अलग से ब्लश की ज़रूरत नहीं है, आप रेड हो, पिंक हो, ऑरेंज हो, इसका ब्लश की तरह भी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने तीन चार डॉट लिए हैं। अब मैं इसे ब्लेंड करके दिखाती हूँ कैसा मुझे आपको मेरा ब्लश तैयार हो के। देखिए गुलाबी गुलाबी गाल मेरे हो चुके हैं। तो आप भी इस तरह से कर सकते हैं, काफ़ी आसान है। अब बारी आती है हमारे हाइलाइटर लगाने की। तो यहाँ पे मैंने रोज़ फिनिश हाइलाइटर लिया, आप चाहे तो वाइट हो, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, कुछ थोड़ा सा गालों पे लगाएं, नाक पे लगाएं और आईब्रो के साइड में लगाएं, जिससे आपकी आईब्रो आंखें सुंदर दिखे। थोड़ा सा अपर लिप्स डाउन चिन में लगाएं, हेड में लगाएं और अपने आँखों के कॉर्नर में लगाएं। इस तरह से आपको अपने आइज़ को आइज़ पर लगाना है और देखेंगे आपकी खूबसूरती में चार चांद लग जाने वाले हाइलाइटर ब्लश लगाने। अब मैंने लगा ली है बिंदी। जैसा कि पता है इंडियन आउटफिट्स पे बिंदी कितनी ज़्यादा सूट करती है। अब यहाँ पे बारी आती है ज्वेलरी पहनने की। तो यहाँ पे मैंने लिया है चोकर और उसके साथ एक स्टड। अब यहाँ पे मैंने पहन लिया है। अब चलिए बालों को संवार लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने मिडिल पार्टीशन किया है, थोड़े से क्लैचर या क्लिप्स लगा के मेरा ये फाइनल लुक तैयार हो गया। होप आपको ये लुक काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो मेरे वीडियो को ज़रूर से कर दे लाइक और इस चैनल को कर दे सब्सक्राइब। इसी तरह की खूब सारे वीडियोज़ आप तक मिलती रहे और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी न्यू वीडियोज़ आपको न्यू नोटिफिकेशन फट से मिल जाए। आ, तो होप आपको ये मेरा काफ़ी अच्छा लुक लगा होगा। कमेंट में ज़रूर लिखिए आपको ये लुक कैसा लगा और आप भी इस तरह का फेस्टिव लुक ट्राई कर सकती हैं। Thanks for watching, bye.